सुप्रभात अन्यदाता कारिक्रम मां आप सव खिरुत मित्रों नू स्वागत छे। मित्रों आपना प्राचिन कुरुशी व्यवसायों ने वदू फर्दाई बनावाना आश्य साथेज कारिक्रमी शरुआत करिये आजना मुख्य अंशो थी। दर्या किनारविस्तार मां नाडियरी निखे दी। नाडियरी नी जूदी जूदी चात। गुजरातना दर्या किनारविस्तार नाडियरी नी खेती एक खुब मूटा प्रमालमा करी रहाचे। खासकरीने स्तवरास्ट्र ना प्रगती शील खेडुत उद्वारा नाडियरी नी जूदी-जूदी जात नी खेती करवामा आवी रही छे। तो खेडुत मित्रू आजे आपने नाडियरी नी जूदी-जूदी जात विशे माहिती मिढविशू। अधना एपिसोड मा आपड़े जो सुँ डिटी नाडियरी कई रिते बने तेनी प्रोसीच बराबन अवे आ दाखला तरी के आ पोटो छे नाडियरी लोटन छे ड्राप ग्रीन छे आनो जे पोटो छे आमा पोटो फाइटा पची यहनी अंदर जे बटन आवे छे यह बटन न जे कोटन नुक आपड शे यहनी पेरावा मा आवे छे बटन नी जे डेट शे जे नाडियरी ना नंबर शे प्रमाने यहनी डेट नाखी अन्ने एटला दिवसो पची यह बटन सिक्रेशन मा आवे छे त्यारे फरिया नी आपड़े विजित लेवी पड़े छे अन्ने आए अपड़े पड़े छे त्यार पची यह बटन सिक्रेशन ग्रहन करे जे पुलीन चे त्यार पची यह डीटी बनी जाई छे तो एटला माटे थाई अन्ने आट ती दस दिवस सुधी सक्खद अपणे इनी विजित लेवी पड़े छे अन्ने जे बद्दाई बटन पूरे प सिक्रेशन मन्नेवा आवे त्या सुधी उपर प्रक्रिया चालू करवी पड़े छे जे टला बटन सिक्रेशन मावे छे तेना उपर आपणने पराग छड़ावं पड़े छे दैकला दरीके पराग के विरी ते छड़ावे छे तो आज नानिवी डब्बी नी अंदर जे दे जे बटन सिक्रेशन चे तो इनी उपरा पावडर मुक्वाम आवे छे ये पावडर ये सिक्रेशन ग्रहान कर ले त्यार पसी डेटी नो रोब बनी जाई छे अने ये नाडियरी जे शे ये आखी प्रोसिस थाई छे फरी पासु आखा बगिसामा आज रिते नंबर टाकी अ पुलिन चे ते बीजी देशी नाडियरी नुँ सारी पसंद करी अने चड़ावम आवे अने पची आ कोत्राने फरी पासु बांधी देवाम आवे त्यारे ये कोत्राम जे जे टला बटन रही छे जे पुलिन ग्रहन केरूं चे एटलो रुक्स एटला जे फड़ छे ते डि आजित दिवसो एले के सोड सत्तर महिना पची आ नाडियर उत्रे छे आने उत्रा पची आने पंदर विजदी वस छुकाई जै पची तेनो वावे तर करवाम आवे छे अने वावे तर केरा पची जे उगे छे छोड येमा जोवानू के इनने पुलिन चेड़ूं चे तो इ स्वोड तंदुरस्त अने ग्रोथ वदारे करशे ए निवोडक छे। हवे आगल वद्धिये अने जो ये कारिक्रम नो आगल नो भाग। खेडूत मित्रू नाडियरी मा त्रोण प्रकार नी जातो होई छे। पश्रिम किनारा नी उंची जात, ठिंग नी अने हाइब्रिड जातो अने डीटी अने टीडी जात आ दरेक जातो ना गुणधर मा भिन्ने प्रकार ना छे अने दरेक नी अलग खास्तिय अतो छे। गुजरात ना वातावराण ने आबोहवा प्रमाणे खेडूत मित्रो जो वैग्नानिक पद्धती थी डीटी अने टीडी जातनू वावेतर करवामा आवे तो खुब मोटा प्रमाणमा उत्पादन मेडवी शकाए। आपने जानिये छे के आजे सवराषने गुजराता खेडूतो छे ए बागायती खेती तरव फडिया चे। एमा खास करीने रोकडिया पाक तरीके जेन्नी गणना थाई छे। एवा नाडियरीना पाक नी खेती पदती विशे आपने जो सुम। अवे सामनी एते खेडूत भाईयो नाडियरीना पाक नी हवा मान विशे नी जो वाद करीये तो सामनी एते आ पाक चे ए दरिया काठाना विश्तारने खुब ज अनुकोड आवे चे। अवे खेडूत भाईयो नाडियरी वाव माते देसी आपने आईबरीड जातो छे ए उनाडानी एंदर आपडे साथ बाई साथ अथ अथ वादा साथ मीटरना अंत्रे एक बाई एक बाई एक मीटरना खाडा करी अने बराबर एने तपावी अने चोमासू आवे ते पेला त आपने खाडा बूरी देवा जोईये परन्तो खेडूड भाईयो जो तमारे हाइबरीड जातो नो वावेतर करूँ होई तो आपने अंतर छे ए आपने चो बाई छो मीटरना अंत्रे खाडा एना गाडवा जोईये अवे खेडूत भाई जो जातो विशनी वाद करी ए तो अत्यारे आपने जोनागड कुरुसीवनी सेटी द्वारा एक जे आइबरीड जात छे जो आपने डीटी केवा मावे जो आ जातनो वावेतर करूँ होई तो आपने बनने येतु एटले के कोपरा माटे अने पाणी बनने आपने आपना जी एतु छे ए सीद सही थाई शके आउप्रांद फक्तपांणी माटे जो आपने वावेतर करूँ होई तो लोटन छे के गुडान ली छे आवी जात magistौनु पन आपने वावेतर करवा थी आपने अटिती तरण वरसनी अन्दर इन्नि दर फड आवा मने छे आ वाव प्रांद एसी जातों आपने वावेतर परने रोपाने पसंद्गी चे ये खूब जापडे अगत्यनो भाग बजवे चें अवे बनने तिया सुधी रोपा हो चे ए आपडे सरकारी के सरकार मानी ये नर्सरी उबाओ अपडे खरीदी करवानो आगर राखुए जुईए आम छेता कोई खेडूत पोतानी जातेज आ नर्सरी नी तेयार करी आने जो वावा माकता होई तो ये रोपा पाच के तेथी वद्दू तंदूरस्त पान वाणो रोक जीवात मुकत आने नौथी बार मिनानो ये रोपो ओवो जुई है अवे रोपाना जमीन नी जे थड़नो गेराव जेम वदारे तेमर रोपो छे ए सारो अने तंदूरस्त गणाई छे तेमर जे आपने रोपान ना जे छे एनी इंदर पान फाटी गया वोई तो पण आपने मानी लेए के आ रोपो छे ए खुब सारो अने वावा माटे वावा आवे तो एनो विकास से सारी रिते थाई छे अने पाणी नी जे खेट चसी पड़े छे ए आपने निवारी सक्किया छी एकाद भारा वर्षात पड़ी गया पछी आपने रोपाणी माटे नी संपुण त्यारी करी लेवी जोई ए अने अगाव जे उनाडा निंदर तेरा खा पग वडे फरती माटी बराबर दबावी जुई ए अवे खेट भाईयो रोपनी समिये जो पवन्नू प्रमाण बदारे वोई तो गणी बखत आ रोपो छे ए आपने एक बाजु नमी जाई छे आउ नव बने माटे आपने लाकडा के वासनी मोटी सोटी वडे एने टेको आ पवो जुई ए अने नीचे ना भागनी अंदर छे जे मोटा पांचे ए अड़दा अड़दा कापी नाखवा जुई ए कि जेनी लिद्ये पवन्नी असरती ओछी थेई सके तो आरी ते खेडुत भाईयों आपने जो नाडियरीनू वावेतर करती वक्ते आपने रोपनी पस संद्गी अने जे हवा मानु तेमा तमारी जे जमीन छी ए दरेक भापतों ने द्यानमा राकी अने नाडियरीनू वावेतर करवाम आवे तो वर्सो सुधी आपने आ सारी जातना नाडियरीनू फोड छे ये मड़े छे औने एक रोकडिया पाक तरीके आपने गमे त्यारे वेचान करी अने आपने पैसा कमाई सक्किये छी ए अने हावे जोईशु कारिक्रम मा आगल शूँचे आपना माटे खाज हुलाबना फुलोनी कापणी समय सूकर ध्यान राखवा थी एनी आपने क्वालिटी अतले गुण वत्ता अने आपने एक्सपोर्ट परपोर निकास माटे पन एनो करी शकाई यह पना एक खाज अपना मुध्धो अगत्यनों से खाज करेंने गुलाब ना फुलोनी आपने बिया प्रकार ना गुलाब ना फुलो यह तो देसी गुलाब यह चूटक फुलो तरगे उप्योग करिये शे जयरे कट फ्लावर जे एक्सपोर्ट परपरोर करी शे यह गुलाब ने जातो एनो वधु प्रवाण में अपने उप्योग करी सकेएशे। पुलो नो दाडी नी लंबाय ने ध्यनम राध में ने करवा मावेशे। त्यार पसी नू फुलो नू स्वाटिंग करवू। जो कड फ्लावर तरीके ना फुलो न उप्योग करवानो हुआ। तो एनी अलग अलग डाडीयों नी लंबाय मुझब जुडियो बनाव मावेशे। अने सुटक फुलो नी कंतान मो अथाटो वासना तोपला मो नीचे कपडू अथा कंतान मुखी ने फुलो नी प्यकिंग करवा मावेशे। तो एनी अन्दर गुलाब ना फुलो नू ग्रेडिंग समने ते स्थानिक बजार अने निकास न द्यानव राखिने करवा जोई। अने अन्दर अगत्यना परिबढ़ जिवा के फुलो नो ग्यरावो फुलो नू कद फुलो नो रंग विगेरे मुद्दा हो आवरी लिवा जोई। त्यार पसी फुलो नी केडवनी त्रीमिंग करव। ज्यानि अन्दर गुलाब नी पादड़ यो अथा पादड़ाओ वेगेरे हो आतो यहने जुदा करवा जोई। त्यार पसी अन्दर अलग ट्रास्पोर्ड माटे पेकिंग करवने मुखल वा जोई। कट फ्लावर माटे ना फुलो ने पाणिनी खासकरेने ब्याथी त्रणकल्लाग सुदी डाड़ी दूबे त्यार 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 पसी पाणिनी अन्दर अमुख प्रकान ना रशायन नो पर उक्यो करोमा आवेशे। तो खासकरेने लाबा सबय सुदी अने त्याने गुणरता टकी रहे ते माटे अपड़ रशायनों जेवा के सिल्वर नाइटरेट, एनिमुनियम सलफेट, सुक्रोज, कोबाल सलफेट ए प्रकान ना खेमिकल्स नो उप्योग करीने पाणिने लाबा समय सुदी त्यानों ट आखी सकाय अने वधू प्रीकुलिंग टीटमेंट पान आपवा मावे से, खासकरेने डाडियों ने गर्मी दूर करोवा माटे, एने बेजनी मावज़त, इटले के रूम नी अंदर चन्नू थी अठ्वणू टका सुदी भेज, अने बेज तन्थी 4 डिगरी सेल्सियस आडियों नी मावज़त, इतले के गामा कीरणों नी पच्चास क्रेन नी मावज़त पण अपवा थी फोलो नू ताजा पणू अने एनी घूल मत्ता पण जड़वाई रहाचे, खासकरेने प्यकिंग ये अगत्यनों मूद्ध्य से, ताकला तरे के गुलाब ना फोलो कट निकास अरते बार परदेश मा मुकला अना हुआए, तो तेने सारा प्यकिंग मा कारड बोड बोक्स मा प्यकिंग करीने, ये पर बार मुकला जू ये, एनी बोक्स नी साइज, गुलोब ना फोलो नी डाडी नी लंबाय मुझव, खास करीने 100 cm लबू, सारी बच्टिस उचु ए प्रवानु कारड बोक्स नक्की करवा मा आयो शे, कट फ्लावना प्यकिंग बोक्स नी अंदर खास करीने पोली थिलीन, नूज पेपर, सेलोफन पेपर मा फोल करीने, मोटा बोक्स मा प्यक करूँ जू ये, अने बोक्स नी अंदर नरम मटेरियल मुकी ने फिट करूँ जू ये, दर एक बोक्स नी अंदर व्यंटिलेशन इला हवा नी अवजवा माटे काणा पन होवा जू ये, जे थी एनू लामा समय शुदी फ्रेश्टनेस जडवाई रिये, अने गुल्वत अपन टकिरे, त्यार पासी ट्रांस्पोर्टेशन इला परिवहन गुला अने वदू हुंडिया मान मड़ी सके, त्यार पसी री कटिंग जे फूलो ने आपने क्यामिकल नी ट्रीटमट अपी होए, त्याने दर एक ब्यादी वस्चे त्यानी डाडी नो चिलो कापी ने फरिती पासु क्यामिकल ना द्रावण मों अने दुबारू उजवा जोई, यहना अने अने पाणी नो शोशन थे शके, अने खास करी ने फूलो नी सेल्फ लाइब वदू रही शे। आम गुलाब ना फूलो नी कापडी पने पसी ना जे अगत्य ना जे मुद्धाओ ये ध्याने राखी जो समेसर करवामा आवे, तो सारू एवू घुंडिया मन मड अन्नदाता कारिक्रम विशे वदुविगत जानवा, आप अमने अमारा नियत सरनामा पर पत्र वैवारद्वारा संपर्क करिशको छो। त्यासुदी मने रजाप्शो, नमस्कार